जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार पे। मैं Aditya Ranjan आप सभी का तहे दिल से यहाँ स्वागत करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस मॉक टेस्ट की, ठीक है। मॉक टेस्ट में सबसे पहला सवाल मेरे भाई यहाँ पे बड़ा प्यारा सा सवाल जो कि आजकल पेपर में <clears throat> trending है और कुछ इस प्रकार का percentage का सवाल कहा गया कि एक संख्या में पहले 28% की कमी की जाती है, फिर 28% की वृद्धि <coughs> वृद्धि भी कर दी जाती है। इस प्रकार प्राप्त संख्या मूल संख्या से इतना परसेंट कम है, मूल संख्या ज्ञात करिए। देखिए कभी भी किसी भी संख्या को अगर आप एक्स परसेंट से बढ़ाते हो और फिर एक्स परसेंट से कम कर देते हो तो क्या होता है मेरे भाई, ओवरऑल डिक्रीज ही होता है। और वो डिक्रीज किसके बराबर में होता है, तो बोलोगे सर देखिए किसी संख्या को एक्स परसेंट बढ़ाने से और वापस एक्स परसेंट कम करने से ओवरऑल हमारा क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और वो डिक्रीज हमारा कितने का होगा, तो हम बोलेंगे sir it is equal to minus x square upon hundred. तो ये बातें आपको ध्यान में रख के चलनी है कि किसी संख्या को बढ़ाने से फिर कम करने से एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड की क्या होती है, कमी होती है। अब ये जो कमी होगी हमारी वो कितने परसेंट की हो जाएगी, तो बोलेंगे sir x square upon hundred, कहने का मतलब यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी है, अट्ठाईस है, तो अट्ठाईस का स्क्वायर कितना होता है, तो बोलोगे सर अट्ठाईस का स्क्वायर सात सौ चौरासी, और सात सौ चौरासी को सौ से भाग करेंगे यानी सेवन पॉइंट एट फोर परसेंट, यानी इतने परसेंट की कमी होगी। इतने परसेंट की क्या होगी मेरे भाई, तो कमी होगी। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो ये जो सात सौ चौरासी है हमारा, ये हमारा कितने का मान है, तो ये हमारा सेवन पॉइंट एट फोर का मान है। और हमें पता कितने का मान करना है, तो हमें यहाँ पर सौ का मान पता करना है। कि, <coughs> कितने का मान पता करना है, तो सौ का मान पता करना है। इसको हटाएंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, डबल जीरो आ जाएगा। ये पूरा का पूरा खत्म होगा, आंसर हमारा कितना होगा, दस हजार। ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। क्लियर हो गया ये भाई यहाँ पर ये बात हमारी, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे कि जब भी किसी संख्या को हम एक्स परसेंट से बढ़ाएं और एक्स परसेंट से कम किए तो ओवरऑल जो डिक्रीज होगा हमारा वो एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड होगा। कितना होगा, एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, यानी सात सौ चौरासी बटे सौ यानी सेवन पॉइंट एट फोर परसेंट। तो जो दिया है वो सेवन पॉइंट एट फोर का मान है, पता करना है अपने सौ का, यानी दस हजार जो आएगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले सवाल की बात करते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। आइए चलिए इसका उत्तर दीजिए आप लोग, क्या बोला गया है। प्रतिशत का एक और प्यारा सा सवाल, क्या कहा गया है जरा देखिए। बोला गया यहाँ पर कि जो ए की हमारी आय है वो बी के आय से पचास परसेंट अधिक है। किसकी तुलना की जा रही है, ए की तुलना किसके साथ की जा रही है, बी के साथ में यहाँ पे। तो अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा ए हो जाएगा, ये हमारा बी हो जाएगा। ए की जो आय है वो यहाँ पर बी की आय से कितना ज्यादा है, पचास परसेंट ज्यादा है। पचास परसेंट का मतलब कितना हो गया, एक बटे दो, यानी अगर इसकी आय हमारी दो है तो दो में एक ज्यादा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। हम ऐसे कह सकते हैं। थोड़ा <coughs> और आसान में करना चाहें तो आप यहाँ पर इसको मत तोड़ो फ्रैक्शन में, आप यहाँ पर सीधा बोलो कि सर इसकी आय अगर हमारी सौ है तो सौ में पचास ज्यादा यानी कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या बोला गया, ए की आय में चालीस परसेंट की वृद्धि की जाती है और बी की आय में नब्बे परसेंट की वृद्धि की जाती है।
इसके में क्या किया जाता है, 40 परसेंट का वृद्धि। इसका 40 परसेंट कितना होगा, तो 150 का 40 परसेंट साठ होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 150 का 40 परसेंट साठ होता है, तो इसमें 60 बढ़ा दो तो बोलोगे सर 210, ठीक है। और यहाँ पर खैर छोड़ो, आप यहाँ पर सिर्फ इंक्रीज की बात करो, फाइनल वैल्यू की बात मत करो, इंक्रीज आपने कितना किया उसकी बात करो। तो 150 का 40 परसेंट आपने यहाँ पर 60 बढ़ाया है। उसके बाद में बोला गया बी के इनकम को इंक्रीज किया है 90 परसेंट से, तो इसका इंक्रीज कितना है, तो 90 का इंक्रीज है। तो बोला गया यहाँ पर कि percentage increase in the combined income, दोनों का मिला के कितने परसेंट का इंक्रीज हो गया हमें यह बता दीजिए। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर देखिए percentage इंक्रीज हमारा किसके बराबर में है, यहाँ पर 60 का इंक्रीमेंट हुआ, यहाँ पर 90 का इंक्रीमेंट हुआ, कितने का इंक्रीमेंट हो गया, तो बोलोगे 150। कितने के ऊपर में हुआ है, तो 150 प्लस 100 यानी 250 के ऊपर में हुआ है, ठीक है। इंटू कितना करेंगे, तो 100 परसेंट करेंगे मेरे भाई। 50 से काटोगे तीन बार में, 50 से काटोगे पांच बार में, 5 से काटोगे 20 बार में, आंसर कितना आ जाएगा, 60 परसेंट। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर है। मुझे हर किसी से आंसर चाहिए और फटाफट आंसर चाहिए। आइए सवालों को देखते हैं। यहाँ पे ये एक बड़ा प्यारा सा अलजेब्रा का क्वेश्चन है हमारा, और ये पेपर में कम से कम तीन बार आया हुआ है। सीजीएल में, सीएचएसएल में, सीपीओ में, हर जगह पर ये सवाल रहा है। <coughs> और इस सवाल को मेरे भाई जो है तरीके से सॉल्व करना है। कहा गया यहाँ पर कि तीन संख्याओं को जोड़ने पे 19 आता है, उनके स्क्वायर को जोड़ने पे 133 आता है, और रिलेशन कुछ इस प्रकार से है कि x और z को मल्टीप्लाई करने पे y के स्क्वायर के बराबर आता है। इसके पहले मैं ये क्वेश्चन कई बार करा चुका हूं, और बेसिक से इसको करने का मतलब अपने सल, अपने सर को दीवार में मारने के बराबर है। आप वैल्यू सोचो, तीन ऐसी संख्या जोड़ने पे 19 आ जाए, ठीक है, उनके स्क्वायर को जोड़ने पे 133 आ जाए, और गुना करने पे दो संख्याओं को मेरे भाई यहाँ पर जो है वाई स्क्वायर के बराबर, मेरे मन में कुछ वैल्यू है और वो हमारा है नाइन, फोर और सिक्स मेरे भाई। क्यों मैंने ऐसी वैल्यू ली? इसीलिए मैंने ऐसी वैल्यू ली कि हम इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर पाए। नाइन इंटू फोर हमारा कितना होता है थर्टी सिक्स, और सिक्स का स्क्वायर हमारा कितना होता है तो थर्टी सिक्स। समझ गए मेरी इस बात को आप लोग यहाँ पे? नाइन इंटू फोर हमारा कितना होता है तो थर्टी सिक्स, और यहाँ पर मेरे भाई सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स। तो एक्स का मान नाइन है, जेड का मान फोर है, वाई का मान सिक्स है। एग्जामिनर ने बोला है जेड और एक्स के बीच में डिफरेंस। अच्छा, इसमें आप ये नहीं कह सकते कि एक्स का मान नाइन ही होगा, हो सकता है एक्स का मान फोर हो और जेड का मान नाइन हो, तो कुछ भी हो सकता है। इसीलिए एग्जामिनर ने डिफरेंस जैसे शब्द का इस्तेमाल किया है। डिफरेंस का सीधा सीधा मतलब यहाँ पर ये होता है बड़ा माइनस छोटा। तो यहाँ डिफरेंस का अगर शाब्दिक अर्थ अगर हम निकालें तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे सर बड़ा माइनस छोटा यानी नाइन माइनस फोर, बात खत्म। आंसर कितना आएगा पांच, option number D for Devsena. कितना हो जाएगा मेरे भाई option number D for Devsena यहाँ पे। क्लियर है ये बात? <clears throat> चलिए आ जाइए अगला सवाल देखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस का 2023 का 10वें महीना का पूछा गया सवाल, देखते हैं कितने बच्चे दे पाते हैं। क्या कहा गया जरा पढ़ते हैं यहाँ सवाल में। बोला गया क्वेश्चन नंबर फोर में कि एक टेबल को इतने रुपए में बेचने पर आरव को इतने परसेंट की हानि होती है, तो इतने परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए किस कीमत पर बेचना चाहिए। भाई मैं कोई आर्टिकल को इतने में बेच रहा हूं, खरीद नहीं रहा हूं, मैं बेच रहा हूं और बेचने पर हानि हो रहा है। चलो सौ का सामान है, दस परसेंट का हानि हो गया, मिला कितना? नब्बे परसेंट। बीस परसेंट का हानि हो गया, मिला कितना? अस्सी परसेंट। तीस परसेंट का हानि हो गया, मिला कितना? सत्तर परसेंट। समझ रहे हो मेरी बात को यहाँ पे? तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे? तो हम यहाँ पर बोलेंगे भैया पंद्रह सौ छियानवे हमारा सेलिंग प्राइस है, ठीक है। <clears throat> कितना है? सेलिंग प्राइस है। सौ परसेंट के सामान में चौबीस परसेंट का नुकसान है, तो सौ में से चौबीस घटा दो, सौ में से चौबीस घटा दो तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी सिक्स परसेंट। कितना हो जाएगा? तो सेवेंटी सिक्स परसेंट। तो जो दिया गया है वो कितने का मान है? सेवेंटी सिक्स का मान है। और अपने को पता कितने का करना है? तो अपने को जो पता करना है वो करना है चौबीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए हम कितने बेचेंगे? सौ परसेंट के सामान में चौबीस परसेंट का प्रॉफिट, यानी हम कितने में बेचेंगे? तो हम एक सौ चौबीस में बेचेंगे। कितने में बेचेंगे मेरे भाई? तो एक सौ चौबीस में बेचेंगे, ठीक है। तो जो दिया गया है वो चौबीस यानी सेवेंटी सिक्स परसेंट का मान है, और जो पता करना है वो कितने का मान पता करना है? एक सौ चौबीस का मान पता करना है। क्लियर हो गया? <clears throat> तो हमने कहा जो दिया गया है मेरे भाई कितने का मान है? सेवेंटी सिक्स का, पता कितने का करना है? एक सौ चौबीस का। अब हम यहाँ पर इसको किस प्रकार कैलकुलेट करेंगे? तो आप यहाँ पर देखोगे चार से काटोगे उन्नीस बार में, चार से काटोगे इकतीस बार में, उन्नीस से काटेंगे मेरे भाई कितनी बार में? तो उन्नीस का मेरे भाई आप यहाँ पर जो है कितना गुना लेकर चलेंगे आप बताइए, जल्दी से बताइए मेरे भाई। आप बोलेंगे सर उन्नीस का हमारा सात गुना, नौ सौ तिरसठ छः, यहाँ पर एक सौ तैंतीस, यहाँ पर उन्नीस का आठ गुना हमारा कितना होगा बताओ जल्दी से, एक सौ बावन। तो हम यहाँ पर लेकर चलते हैं उन्नीस का आठ गुना एक सौ बावन, उन्नीस का चार गुना मेरे भाई कितना हो जाएगा? छिहत्तर। चौरासी को इकतीस के साथ मल्टीप्लाई करना है। अगर हम यहाँ चाहें तो डिजिटल सम का प्रयोग कर सकते हैं, बट हम लोग नहीं करेंगे। चौरासी का एक गुना चौरासी चार आठ पास में रहेगा, चौरासी का तीन गुना आठ तिरके चौबीस, चार तीन के बारह, दो सौ बावन आठ दो सौ साठ, ऑप्शन नंबर ए। आओ कभी यहाँ पर चाय नाश्ते पे चलते हैं कहीं बात करने। क्लियर हो गया? आइए चलिए हम लोग यहाँ पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है? क्वेश्चन में कहा गया देखो ये एक तुम्हारा क्वाड्रिलेटरल है, उसके अंदर में एक सर्कल है। ए बी का मान हमारा कितना है? तो ए बी का मान हमारा दस है। सी डी का मान हमारा कितना है? तो सी डी का मान हमारा सात है। एस डी का मान हमारा कितना है? तो आप बोलेंगे सर एस डी का मान हमारा चार है। एस एस का मान हमारा कितना है? तो एस का मान हमारा पांच है। तो हमसे यहाँ बी सी का मान पूछा गया। देखो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की दोस्तों एक प्रॉपर्टी होती है, और वो प्रॉपर्टी क्या होती है कि अपोजिट साइड के जो सम होते हैं वो अपोजिट साइड के सम के बराबर होते हैं, ठीक है। यहाँ पर अपोजिट साइड के जो सम होते हैं वो अपोजिट साइड के सम के बराबर होते हैं। तो इन दोनों का जो सम होगा यानी कितना होगा? टेन प्लस सेवन, वो हमारा बराबर होगा इन दोनों के सम के, यानी अगर हम इसे एक्स मानते हैं तो हम बोलेंगे सर नाइन प्लस सेवन के यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> तो ये सत्रह होगा और ये बराबर होगा नाइन प्लस एक्स के। सत्रह में से नौ चला जाएगा तो आठ आएगा मेरे भाई। ओवरऑल आंसर कितना होगा? Eight centimetre. Option number D for Devsena जो होगा वो हमारा क्या होगा? करेक्ट आंसर। ये ध्यान रखना है, ठीक है, कि सर यहाँ पर जो होता है अपोजिट का सम हमारे अपोजिट के सम के बराबर होता है। क्लियर है? आ जाओ भाई, कंपाउंड इंटरेस्ट देखो यार, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
कई सारे बच्चों को कंपाउंड इंटरेस्ट में बहुत प्रॉब्लम होता है और अलग अलग तरह की परेशानी आ रही होती है। नॉर्मल क्वेश्चंस तो हर कोई करवा देता है, दो साल, तीन साल, ढाई साल, जहां बात पांच मंथली की आती है, सेवन मंथली की आती है, वहां हालत खराब होती है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट अगर डिटेल में पढ़ना है तो यूट्यूब पर सर्च कर लेना compound interest by Aditya Ranjan sir, आपको तरीके से दोस्तों एक ऐसी वीडियो मिल जाएगी जहां बहुत प्यार तरीके से आपको सारा का सारा कंसेप्ट और क्वेश्चंस मिल जाएगा। सात दिन साठ मैराथन का पहला लेक्चर जिसके ऊपर मिलियंस में व्यूज है, ठीक है, वो वीडियोस को आप देखना शुरू करना, तीन से चार क्लासेस में सीआई आपका खत्म हो जाएगा। ठीक है, आइए चलिए यहाँ पे इस सवाल को देखते हैं क्या कहा गया इस सवाल में, पढ़िए जरा। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो बोला गया है यदि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है तो आठ हजार रुपए की राशि बीस परसेंट वार्षिक दर से एक वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। कितने रुपए की राशि? आठ हजार रुपए की राशि। कितने वर्षों पर? तो बोलोगे सर बीस परसेंट की दर पे। कितने वर्ष का? तो एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या करना है हमें, ज्ञात करना है। आ जाइए, तो यहाँ पर असल में क्या है, तो असल में जो हम पैसा दे रहे हैं उस पर हमें किस प्रकार ब्याज चाहिए, तो अर्धवार्षिक रूप से ब्याज चाहिए। कितने रुपए पर चाहिए? आठ हजार पर चाहिए। किस रेट पर चाहिए? बीस परसेंट, समय हमारा एक साल। देखो हाफ ईयरली पर बच्चों आप ये बात को मन में ठान के चलना, और क्या चलना कि हाफ ईयरली के केस में रेट को हम क्या करते हैं, आधा। तो बीस का आधा हमारा कितना हो जाएगा, बीस का आधा हमारा दस हो जाएगा। ठीक है, समय की अगर हम बात करें यहाँ पर तो समय हमारा क्या हो जाएगा, डबल। एक साल का डबल कितना हो जाएगा, दो साल हो जाएगा। एक साल का हमारा डबल कितना हो जाएगा, तो दो साल हो जाएगा। तो वहीं हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, हम यहाँ पर ये बोलेंगे सर रेट हमारा हो जाता है आधा और समय हमारा हो जाता है डबल। रेट हमारा हो जाता है आधा, समय हमारा हो जाता है डबल। अब मेरे पास पैसे कितने हैं, तो बोलोगे सर पैसे हमारे पास आठ हजार रुपए हैं। तो आठ हजार रुपए को दस परसेंट के दर से दो सालों के लिए मुझे देना है, तो बताओ यहाँ कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा। तो वही बात है, देखो इस छोटी सी बात को समझना, दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का जो ब्याज बनेगा वो कितना बनेगा, तो इक्कीस परसेंट बनेगा। कितना बनेगा, तो इक्कीस परसेंट बनेगा। फिर से कह रहा हूं कितना बनेगा, तो इक्कीस परसेंट बनेगा। यानी असल में जो हमें ये आठ हजार रुपए दिए गए हैं ये कितने का मान है, तो ये हमारा सौ परसेंट का मान है, और हमें कितने का मान निकालना है, तो हमें यहाँ पर इक्कीस परसेंट का मान निकालना है। इस बात को ध्यान देना। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो जाएगा, आठ से हमारा आठ हो गया, आठ दूनी सोलह हो गया, सोलह सौ अस्सी रुपए। ये हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर। ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो मेरे भाई क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात क्या कहा गया है, ratio of cost price and market price of article is four ratio seven, a discount of twenty percent is given on market price and shopkeeper made a profit of rupees eighty, find the cost price of the article. एक वस्तु की लागत मूल्य और अंकित मूल्य चार अनुपात सात में है, ये हमारा लागत मूल्य है और ये हमारा अंकित मूल्य है। ठीक है, मार्केट प्राइस पर बीस परसेंट की छूट दी गई है और दुकानदार ने अस्सी रुपए का लाभ कमाया है। अब यहाँ पर समझते हैं, ये हमारा क्या है, तो सीपी है, ये हमारा क्या है, तो एसपी है। समझ गए मेरी बात को? <clears throat> ठीक है, और वो किस रेशियो में है? तो चार अनुपात सात में है। किसमें है? तो चार अनुपात सात में है। यानी अगर हम बात करते हैं तो चालीस रुपए का सामान है और सत्तर रुपए में हमने उसको बेचा है। और ये हमारा सीपी मतलब मार्केट प्राइस है भैया। देख लो कि क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का जो अनुपात है चालीस और सत्तर का अनुपात, हम इसे एक्स एक्स बी कह सकते हैं ताकि थोड़ा आगे चल के फायदा होगा। कहा गया बीस परसेंट का डिस्काउंट आपने मार्केट प्राइस पे दिया, इस पे बीस परसेंट का, तो अगर मैंने इसको बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया है तो बेचा कितने में? तो इसके अस्सी परसेंट में, सत्तर का अस्सी परसेंट कितना होता है? छप्पन, सात अठे छप्पन, इतने में हमने बेचा है। अब मुझे यहाँ पर यह बताओ मुझे फायदा कितने का हुआ दोस्तों? तो चालीस रुपए के सामान को हमने बेचा है कितने में? तो छप्पन में बेचा है। फायदा हमें कितने का हुआ है? सोलह का हुआ है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे? तो बोलेंगे सर सोलह एक्स का फायदा, वो किसके बराबर में है? अस्सी के बराबर में है। एक्स का मान कितना होगा? पाँच होगा। एक्स का मान पाँच होगा तो यहाँ पर सीपी जो होगा वो हमारा कितना होगा? तो पाँच इंटू चालीस कितना हो जाएगा? चालीस इंटू पाँच यहाँ पर हमारा हो जाएगा दो सौ के करीब में। ये हमारा करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर जो सी होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। जो चलो क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं क्या कहा गया, पढ़िए जरा। ये एक बहुत ही प्यारा सवाल है और औसत में काफी बार पूछा गया है पेपर में और बच्चों को बहुत परेशानी होती है, लेकिन इसका हम आपको सीधा ट्रिक बताएंगे। क्या बताएंगे पढ़िए। तीन संख्याएं इस प्रकार है कि यदि उनमें से किसी भी दो का औसत तीसरी में जोड़ा जाता है तो प्राप्त संख्या हमारी इतना, इतना और इतना होती है। तीनों मूल संख्याओं का औसत हमारा क्या है? तीनों मूल संख्याओं का औसत क्या है? किसी भी दो के औसत में तीसरे को जोड़ा जाए, जैसे मानो यहाँ पर ए प्लस बी के औसत में अगर हम यहाँ तीसरे को जोड़ते हैं तो यहाँ पर कितना होगा? तो बोलोगे सर एक सौ चौंसठ होगा। हम बी प्लस सी के औसत में यहाँ पर बी प्लस सी के औसत में अगर मान लीजिए हम यहाँ ए को जोड़ते हैं तो एक सौ अंठावन होगा। हम यहाँ पर सी और ए के औसत को जोड़ते हैं, ठीक है, सी और ए के औसत में बी को जोड़ रहे होते हैं तो एक सौ बत्तीस होगा। तो एग्जामिनर हमसे क्या चाहता है? तो एग्जामिनर हमसे यहाँ पर यह चाहता है कि हमें तीनों संख्याओं का औसत बताना है। तीनों संख्याओं का औसत का मतलब A plus B plus C divided by three का मान। तो आज के बाद भविष्य में ये सवाल देखो, ये सवाल प्रीवियस ईयर में दो सालों में बच्चों हर जगह पूछा गया है, ठीक है। इसका सीधा सीधा एक ट्रिक होता है और वो मेरे भाई यहाँ पर ट्रिक क्या होता है, तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर इसका ट्रिक यहाँ पर ये होता है कि जब भी दो संख्याओं के औसत में तीसरे को जोड़ने की बात करें, जब भी दो संख्याओं के औसत में तीसरे को जोड़ने की बात करें तो वहाँ हम कैसे सॉल्व करते हैं, तो वहाँ पर आंसर निकालने के लिए, इसका आंसर निकालने के लिए क्या करेंगे, तो हम तीनों संख्याओं को जोड़ के एक सौ चौंसठ को, एक सौ अंठावन को, ठीक है, और उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे 132 को, तीनों को जोड़ के किससे भाग करेंगे, छह से भाग करेंगे। तीनों को जोड़ के किससे भाग करेंगे, तो छह से भाग करेंगे, ठीक है। अगर बात करेंगे पंद्रह और तेरह हमारा कितना हो गया, तो अट्ठाईस, अट्ठाईस और एक उनतीस, उनतीस छः पैंतीस, पैंतालीस, ठीक है। चार सौ चौवन बट्टे में कितना आ जाएगा, तो बट्टे में छः आ जाएगा। दो से काटोगे तीन बार में, दो से काटोगे दो बार में, दो बार में, सात बार में, दो सौ सत्ताईस बट्टे में तीन का, तीन का सात गुना इक्कीस, उसके बाद तीन का पाँच गुना पंद्रह, पचहत्तर सही दो बटे तीन। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही उत्तर है।
<clears throat> क्लियर है ये बात? यहाँ कोई दिक्कत की बात है तो बता दो। यानी किसी भी दो संख्याओं के औसत में तीसरे को जोड़ा जाएगा इसके बराबर, दो के औसत में तीसरे को जोड़ा जाएगा इसके बराबर, दो के औसत को तीसरे में जोड़ा जाएगा इसके बराबर। तो यहाँ तीनों का औसत निकालने के लिए क्या करो, सबको जोड़ के डिवाइड बाई छह करो। बेसिक से करोगे तो तुम ये भी ट्रिक निकाल सकते हो, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये मेरा सेल्फ मेड ट्रिक है जो आपको काफी ज्यादा मदद करेगा, आप ये नोट करके चलिए, ठीक है। आ जाइए, चलिए नौ नंबर क्वेश्चन, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, क्या कहा गया पढ़िए। साइन माइनस कॉस की वैल्यू हमारी जीरो के बराबर में है, तो sine 180 eighty minus theta plus sine pi by two minus theta का मान कितना होगा। यार ये भी कोई सवाल है, बट कोई बात नहीं, सारे क्वेश्चन टफ ना डाल के कुछ हमने आसान भी डाल दिए। साइन माइनस कॉस का मान जीरो है तो ये कॉस को आप उधर भेजो, तो कॉस को आप उधर भेजोगे तो साइन थीटा बराबर हमारे कॉस थीटा के। अब मुझे एक बात बताओ, कौन सा ऐसा थीटा है जिसके ऊपर में ये दोनों बराबर होते हैं? खुद ही सोचना जरा यार, किस थीटा पर साइन और कॉस बराबर होते हैं, किस थीटा पर बराबर होते हैं? बोलोगे सर ये मात्र एक ही एंगल पर बराबर होते हैं, और वो एंगल हमारा कितना है, 45 है। वो एंगल हमारा कितना है, 45 है। मात्र 45 पर ही बराबर होंगे, इसके अलावा और कोई दूसरा एंगल संभव ही नहीं है गुरुदेव, संभव ही नहीं है, ठीक है। तो 45 पर बराबर होंगे, अब 45 पर बराबर होंगे तो जरा सबका मान देखना क्या होगा। तो बोलोगे सर यहाँ देखो साइन 180 में से 45 अगर होता तो कितना मान आता, 135 आता। उसके बाद में साइन यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ 180 का आधा 90 माइनस थीटा, तो क्या बोलेंगे साइन 90 माइनस थीटा हो जाता है हमारा। अब साइन 135 को हम यहाँ क्या बोलेंगे, तो साइन 135 को हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं, समझना मेरी बात को लेकर, हम यहाँ साइन 135 को ये भी कह सकते हैं 90 प्लस 45। देखो बच्चों मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 180 माइनस थीटा, या आप ऐसे कह लो ना सर साइन 180 माइनस थीटा, यार साइन 180 माइनस थीटा कितना होता है, जीरो से 90 यहाँ पर कहानी है, ठीक है, एक सौ अस्सी से सॉरी नब्बे से एक सौ अस्सी यहाँ पर कहानी है, ठीक है। तो यानी 180 minus theta second quadrant, second quadrant में साइन हमारा पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव होता है तो हम यहाँ पर ये बात याद रखेंगे साइन 180 माइनस थीटा हमारा कितना होता है, तो sine 180 minus theta sine theta होता है। कितना होता है, साइन थीटा होता है। क्लियर है ये बात? यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है मेरे भाई तो बता दो आप यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो साइन 180 माइनस थीटा कितना होगा, साइन थीटा होगा। थीटा का मान हमारा कितना है, तो 45 है। तो हम यहाँ पर ये बात बोलेंगे कि सर देखिए हमसे क्या कहा गया है, तो हमसे यहाँ पर कहा गया है साइन 45 बताने को। साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है, तो कॉस 45 होता है, ठीक है। साइन 90 माइनस थीटा का मतलब कॉस थीटा, कॉस 45 मान बताना है। साइन 45 का मान one upon root two, cos पैंतालीस का मान वन अपॉन रूट टू, कुल मिलाकर हो जाएगा दो बटे रूट टू, और अगर आप इसे काटेंगे तो ये आपका रूट टू बार में। कौन सा ऑप्शन होगा, option number D for Devsena, ठीक है। तो छोटू मोटू क्वेश्चन था, कोई दम नहीं था यहाँ पे। साइन माइनस कॉस जीरो था, इसका मतलब 45 डिग्री लेना था, और 45 डिग्री लेना था तो यहाँ 180 eighty minus theta sine theta, sine 90 minus theta cos theta, यानी साइन 45 कॉस 45 हमारा कितना आएगा, तो रूट टू आ जाएगा।
ठीक है, बारह नंबर सवाल देखो, बारह क्या बोला गया, कहा गया मेरे भाई यहाँ पर ए बी और सी की क्षमता का अनुपात सात पाँच और चार है, एक साथ काम करने पे वह पैंतीस दिनों में काम को पूरा कर सकते हैं। ए और बी अगर सात में अट्ठाईस दिनों के लिए काम करते हैं तो शेष कार्य सी द्वारा अकेले कितने दिनों में पूरा किया जाएगा, ये हमसे कहा गया है। ठीक है, तो हमने कहा सर देखिए यहाँ पे ratio of efficiency of A B and C, अगर हम बात करेंगे ए बी और सी को लेकर तो इनके जो क्षमता का अनुपात है वो हमारा है सात अनुपात पाँच अनुपात चार यहाँ पे। ठीक है, एक साथ काम करेंगे तो पैंतीस दिनों में खत्म करेंगे, they can together finish work in thirty five days. यानी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम वर्क निकाले तो कैसे निकलेगा, तो वर्क निकाले तो देखो एक साथ काम करेंगे तो कितना काम होगा, सात पाँच बारह चार सोलह, एक साथ काम करेंगे तो सोलह यूनिट काम होगा। और इस हिसाब से काम को कितने दिनों में खत्म करेंगे तो पैंतीस दिनों में, सोलह का पाँच गुना अस्सी और सोलह तीन का अड़तालीस और आठ छप्पन, यानी इतना काम होगा। कितना काम, पाँच सौ साठ काम। क्योंकि भाई मैंने जीवन में हमेशा एक बात को सिखाया है, और क्या सिखाया है सर, दस वाला क्वेश्चन छूट गया, चलो कोई बात नहीं, छूट गया तो हम उसे दोबारा करवा देंगे, टेंशन मत लो, यहाँ पे ये करवा देते हैं अभी, ठीक है <clears throat> करवा देंगे। तो मैंने यहाँ पर कहा कि जीवन में हमेशा एक बात सिखाया हमने कि जिसका समय दिया गया होगा, जिसका क्षमता दिया गया होगा, गुना कर देना तो वर्क निकल जाएगा। आप यहाँ पर देखिए तीनों लोग मिलकर पैंतीस दिनों में काम कर रहे हैं, एक दिन में कितना काम करेंगे, सोलह यूनिट, तो पैंतीस दिनों में कितना काम हो जाएगा, पाँच सौ साठ। अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन में कहा गया है ए और बी ने अट्ठाईस दिन काम किया है और बाकी बचे हुए काम को जो है यहाँ पर सी ने किया है। तो इसको हम ऐसे ना लिख के इसको हम थोड़ा सा ऐसे भी लिख सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन काम कैसे कंप्लीट होता है। काम यहाँ पर ऐसे कंप्लीट होता है कि अगर सभी मिलकर काम को करेंगे, तीनों मिलकर काम को करेंगे तो काम हमारा खत्म होगा कितने दिनों में, तो working together they can finish work in thirty five days. कितने दिनों में, तो पैंतीस दिनों में। फिर उसके बाद यहाँ पर ए और बी अट्ठाईस दिनों के लिए काम करते हैं, कितने दिनों के लिए काम करते हैं, अट्ठाईस दिनों के लिए काम करते हैं, और बाकी काम जो है यहाँ पर सी जो है टी दिनों में खत्म करता है। तो यानी जो काम ये लोग पैंतीस दिन में करते हैं वही काम ए और बी पहले अट्ठाईस दिन करेंगे, फिर सी उसे टी दिनों में करेगा। समझना मेरी बात को लेकर। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करो, तुम्हारा उत्तर आएगा A plus B plus C सात पाँच बारह बारह चार सोलह, तो हो जाएगा सोलह इंटू पैंतीस यहाँ पे, ठीक है। फिर ए प्लस बी हमारा हो जाएगा बारह इंटू अट्ठाईस हमारा यहाँ पे, और फिर उसके बाद हो जाएगा हमारा सी, सी का मान हो जाएगा चार इंटू टी हमारा हो जाएगा। बच्चे इससे मल्टीप्लाई करने में लगे रहते हैं, मैं कहता हूँ मत करो, कॉमन है तो काट दो ना, क्यों इतना मल्टीप्लाई कर रहे हो। जैसे चार हो गया तुम्हारा, चार से तीन बार में हो गया, चार से चार बार में हो गया, पैंतीस का चार गुना कितना होता है, एक सौ चालीस होता है, अट्ठाईस का तीन गुना कितना होता है, आठ तिरके चौबीस और चौरासी होता है मेरे भाई, प्लस हमारा कितना होता है टी। एक सौ चालीस में से इसको अगर हम घटा देंगे तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा मेरे भाई, तो छप्पन आ जाएगा। टी हमारा कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, ये हमारा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल सही उत्तर है मेरे भाई।
सुमन पॉल कहते हैं आपके बैच से मैथ्स का बैंक का प्रिपरेशन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन उसके अलावा आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस खुद से भी प्रैक्टिस करने होंगे, इस बात को मेरे भाई ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है। चलिए आइए, ठीक है। बाकी किसी प्रकार का कोई भी डाउट होगा ना दोस्त, तो उस डाउट में जो है आप लोग यहाँ पर आ, कमेंट कर दीजिएगा वीडियो में। और आज के सेशन का जो पीडीएफ है हमारा, वो हमारे ये दोनों टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा, maths by aditya ranjan and हमारा रैंकर्स गुरुकुल, ये दोनों टेलीग्राम पर आपको मिलेगा। रैंकर्स गुरुकुल हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम है जिसपे सभी टीचर्स के नोट्स जाते हैं, और maths by aditya ranjan पर हमारा मैथ्स का सारा नोट्स जा रहा होता है। आप ज्वाइन कर लीजिएगा दोनों टेलीग्राम को, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है।